बेखौफ बदमाशों ने व्यापारी के घर में करोड़ों रुपए के जेवरात और गहने लूट लिए। बदमाशों ने पहले व्यापारी और उसके परिवार पर रात के अंधेरे में चाकू से हमला किया। उसके बाद अलमारी में रखे गहने और कैश लेकर फरार हो गए।
टीआई अजय बहादुर सिंह ने बताया कि यह घटना आधार काप निवासी मनीष शर्मा के घर पर हुई। मनीष शर्मा उस वक्त अपने घर पर सो रहे थे। मनीष शर्मा शेयर मार्केट व डेयरी व्यवसायी हैं। आधी रात को चार बदमाश उनके घर पर घुसे और बदमाशों के आने की आहट मनीष शर्मा की नींद खुल गई। उन्होंने चिल्लाना शुरू किया। बदमाशों ने मनीष को चिल्लाते देख उन पर चाकू से हमला कर दिया। साथ ही उनकी पत्नी और बेटे पर भी बदमाशों ने चाकू से हमला किया। अजय बहादुर सिंह ने कहा कि बदमाश घर की अलमारी में रखे करोड़ों के गहने और कैश लेकर मौके से फरार हो गए। घटना की सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुँची और घायलों को अस्पताल पहुँचाया गया। पीड़ित परिवार के परिजनों का कहना है कि बदमाशों ने कैश और गहने मिलाकर लगभग करोड़ों की लूट की है। टीआई अजय बहादुर सिंह ने कहा कि मामले की जांच के बाद स्पष्ट हो पाएगा कि बदमाश कितना गहना और कैश लेकर गए हैं।
आधार काप में मनीष शर्मा निवास करते हैं अपनी पत्नी और बच्चे के साथ में। आज ढाई बजे रात में चार अज्ञात बदमाशों ने उनके घर में मारपीट कर लूटपाट की है। तीनों लोगों को चाकू से वारदात की है, जिनको चोट आई है, जिन्हें हमने एमजीएम हॉस्पिटल में इलाज हेतु भर्ती कराया है। घटनास्थल में प्रथम दृष्टया हमें लूट का मामला लग रहा है, क्योंकि उनकी पत्नी ने बताया कि उनके कुछ जेवर भी लेके चले गए हैं वो। अब इन लोग घायल थे, इसलिए उन्हें तत्काल इलाज के लिए हमने एमजीएम हॉस्पिटल में भर्ती कराया है। विस्तार से जानकारी लेकर के हम बताएंगे कि इनका कितना जेवर गया है।
वो खबरें जो आपके काम की हैं।
वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है।
हर आम और खास से जुड़े मसले,
हर मसले का सटीक विश्लेषण।
हम करते हैं सत्य का अन्वेषण। दखल न्यूज़
आपके हक में।
आप देख रहे हैं दखल न्यूज़।